नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। एक तरफ भारत चाइना का सीमा विवाद चल रहा है, दूसरी तरफ पीओके के लिए पाकिस्तान से भी विवाद चल रहा है और वहीं पर इस वक्त भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने सबसे खास दोस्त Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से बात की और उन्होंने दोनों नेताओं ने आपसी संबंधों को मजबूत करने और कोविड के खिलाफ मिलकर लड़ाई लड़ने पर चर्चा की और साथ में ही प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बेंजामिन नेतन्याहू को पांचवी बार प्रधानमंत्री बनने पर उनको बधाई दी और साथ में ही बेंजामिन नेतन्याहू ने प्रधानमंत्री Modi को Israel आने का न्योता दिया। तो जिस तरीके से दोनों देशों के आपसी संबंध इतने अच्छे हैं, वहीं पर अगर बात करें Israel की, Israel किस तरीके से अपनी सीमाओं की सुरक्षा के लिए जाना जाता है और किस तरीके से अपने देश के लिए वो किसी से भी पंगा ले सकता है, और ठीक उसी प्रकार से भारत भी इस वक्त आतंकवादियों से लड़ रहा है और जिस तरीके से चाइना को मुंहतोड़ जवाब दे रहा है और इस वक्त भारत और Israel की दोस्ती खास हो जाती है। और इस वक्त अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi और बेंजामिन नेतन्याहू की चर्चा होती है इस वक्त, तो ये देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi की विदेश नीति है और इस वक्त उनके सबसे खास दोस्त, अगर बात करें सबसे सक्षम देश जिसकी सेना किसी को भी धूल चटा सकती है, ऐसे देश के प्रधानमंत्री अगर भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi को न्योता देते हैं आने के लिए और उनकी जो खास दोस्ती है, इससे ये साफ नजर आता है कि आज का जो भारत है उसके रिश्ते ऐसे देशों से हैं जो आतंकवाद को जड़ से खात्मा कर सकता है, ऐसे देशों से बिल्कुल भी नहीं है जो आतंकवाद को पनपाता है। तो ये विपक्ष के लिए भी करारा जवाब है, जिस तरीके से सवाल उठाते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की विदेश नीति क्या है, इनकी कूटनीति क्या है, किस तरीके से चाइना हमारे क्षेत्र में आ गया है, नेपाल हमसे उलझ रहा है। लेकिन इस वक्त अगर हम बात करें तो नेपाल भी बातचीत करने को तरस रहा है और वो कह रहा है कि भारत हमें तवज्जो नहीं दे रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में किस तरीके से भय का माहौल है, इतना डरे हुए हैं कि उनके ही अगर फाइटर प्लेन उड़ते हैं तो वो डर के मारे ब्लैकआउट कर देते हैं और चाइना किस तरीके से उल्टे पांव पीछे जा रहा है और भारत से बातचीत करके मामले सुलझाने की बात कर रहा है। तो आपको बता दें कि आज प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से फोन पर बात करी और उसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ट्वीट करते हुए इसकी जानकारी दी और कहा कि दोस्त नेतन्याहू से बात की, कोविड के बाद की दुनिया में भारत Israel संबंधों पर चर्चा हुई, उन्हें रिकॉर्ड पांचवी बार प्रधानमंत्री बनने पर बधाई दी, आने वाले दिनों में भारत और Israel के संबंध और मजबूत होंगे। तो जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ये ट्वीट करते हुए जानकारी दी, तो ये दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से भारत और Israel अब आतंकवाद के खिलाफ साथ मिलकर लड़ने वाला है। और जिस तरीके से उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi के उनके रिश्ते हैं और अभी तक हम साथ मिलकर लड़ते आए हैं, ये देखने वाली बात है कि जिस पीओके की हम बात कर रहे हैं उसके लिए Israel भी भारत के साथ खड़ा है और अगर चाइना इस वक्त बातचीत से नहीं समझता तो उसे भी मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भारत के पास उसके खास दोस्त अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, और जापान, Israel जैसे दोस्त उसके साथ खड़े हुए हैं। इससे पहले भी दोनों नेता ने कोरोना महामारी से निपटने के लिए दो बार चर्चा कर चुके हैं। नेतन्याहू के अनुरोध पर ही भारत ने Israel को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन और दूसरे मेडिकल उपकरणों की आपूर्ति की थी। तो उस वक्त कोरोना के महामारी के दौरान भारत ने सभी देशों की मदद की थी और वहीं पर भारत का खास दोस्त होने की वजह से Israel की भी मदद भारत ने की थी। और अब ये कहा जा रहा है कि Israel भी भारत के साथ खड़ा है और भारत की हर मदद के लिए वो हर संभव कोशिश कर रहा है। साथ में ही Modi और नेतन्याहू ने अपने घनिष्ठ निजी संबंधों का इस्तेमाल दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने में किया है। इससे दोनों देशों के बीच व्यापार, निवेश, आईटी, हाई टेक्नोलॉजी और रक्षा क्षेत्र में द्विपक्षीय संबंधों को लाभ हुआ है। नेतन्याहू ने अपने चुनाव प्रचार में PM Modi और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के पोस्टरों का भी इस्तेमाल किया था। नेतन्याहू एक साल से भी कम समय में तीन आम चुनाव में स्पष्ट जनादेश पाने में नाकाम रहे, लेकिन 17 मई को उन्होंने नई सरकार का गठन किया। उसकी सरकार में रिकॉर्ड 36 मंत्री और 16 डिप्टी मिनिस्टर हैं। नेतन्याहू ने पिछले साल जुलाई में सबसे लंबे समय तक देश के प्रधानमंत्री रहने का रिकॉर्ड बनाया। उन्होंने इस मामले में देश के पहले प्रधानमंत्री डेविड बेन गुरियन का रिकॉर्ड तोड़ा था और इस वक्त वो पांचवी बार Israel के प्रधानमंत्री बने हैं और जिसकी बधाई प्रधानमंत्री Narendra Modi ने दी। और वहीं आपको बता दें, दूसरी बड़ी खबर है और ये सबसे बड़ा झटका उन लोगों के लिए है जो इकोनॉमी को लेकर आए दिन इस पर राजनीति कर रहे थे और प्रधानमंत्री Narendra Modi को दिन रात कोस रहे थे और अपनी राजनीति चमकाने के लिए ये कह रहे थे कि भारत कितना पिछड़ रहा है और भारत आर्थिक रूप से कितना कमजोर हो रहा है। तो भारत के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि विदेशी मुद्रा भंडार 500 अरब डॉलर छूने वाला है। ये कोरोना संकट के बावजूद भी देश की जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो 500 अरब डॉलर छूने वाली है और ये देश के लिए बड़ी खुशखबरी है। तो उन लोगों के लिए भी, जैसा मैंने आपको कहा कि करारा जवाब है जो भारत की इकोनॉमी पर सवाल उठा रहे थे और इस वक्त कह रहे थे कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की वो आर्थिक रूप से भारत को कमजोर करना चाहते हैं और उनके पास कोई रणनीति नहीं है। तो जिस तरीके से भारत के पास विदेशी मुद्रा का भंडार है, ये देखने वाली बात होगी कि ये भारत के इतिहास में पहली बार हुआ है। तो कोरोना संकट के बावजूद देश का विदेशी मुद्रा भंडार लगातार बढ़ता जा रहा है। 29 मई को खत्म हुए सप्ताह में विदेशी मुद्रा भंडार बढ़कर चार सौ तिरानबे दशमलव चार आठ अरब डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है। दरअसल विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक यानी एफपीआई की ओर से तेजी फंड फ्लो की वजह से विदेशी मुद्रा भंडार में ये तेज इजाफा हुआ है। आरबीआई के आंकड़ों के मुताबिक सिर्फ मई महीने में ही विदेशी मुद्रा भंडार में 12.4 अरब डॉलर का भारी इजाफा हुआ है। आरबीआई के आंकड़ों के मुताबिक 22 मई को खत्म हुए सप्ताह से लेकर 29 मई को खत्म हुए सप्ताह के दौरान विदेशी मुद्रा भंडार में तीन दशमलव पाँच जीरो अरब डॉलर का इजाफा हुआ है। 29 मई को खत्म हुए सप्ताह के दौरान भारतीय शेयरों में एफपीआई का निवेश बढ़कर 5,480 करोड़ रुपए तक पहुंच गया था। विदेशी निवेशक इस वक्त भारतीय कंपनियों में हिस्सेदारी खरीद रहे हैं। इस वजह से विदेशी मुद्रा के भंडार में इजाफा हो रहा है। तो भारत ने रशिया और कोरिया को पीछे छोड़ते हुए तीसरा स्थान हासिल कर लिया है और पहला चाइना और दूसरा जापान का है, तीसरे नंबर पर भारत है और इससे इंडियन करेंसी को मजबूती मिलेगी। साथ में राहुल गांधी, Sonia Gandhi जो लगातार इस पर सवाल उठा रहे थे, अब उनको ये देखना होगा कि उनकी सरकार में विदेशी मुद्रा भंडार कितना था और इस समय जिस तरीके से बढ़ रहा है ये भी उनके लिए एक नाकामी है। जिस तरीके से उन्होंने सरकार चलाई और इस वक्त प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व वाली सरकार में विदेशी मुद्रा भंडार इस वक्त इतना है और इससे रुपए की जो मजबूती यानी इंडियन करेंसी की जो मजबूती होगी, जो लगातार पीछे जा रहा था, अब उसको मजबूती मिलेगी। तो साथ में एक्सपर्ट का कहना है कि कोरोना वायरस संक्रमण की वजह से घटती आर्थिक गतिविधियों के मद्देनजर डॉलर का ये भंडार इकोनॉमी को काफी मजबूती देगा, क्योंकि इससे अभी तक हम एक साल का अपना आयात बिल चुका सकते हैं। इसके साथ ही रुपए को भी ये मजबूती दे रहा है। रिजर्व बैंक ने कहा है कि देश में गोल्ड रिजर्व लगातार कम हो रहा है। पिछले सप्ताह देश में 9 करोड़ 70 लाख डॉलर का गोल्ड रिजर्व घटा है। ये बत्तीस दशमलव छह आठ अरब डॉलर रह गया है। महामारी की वजह से लोग सुरक्षित जगहों और इंस्ट्रूमेंट पर पैसा लगा रहे हैं। हालांकि क्रूड के दाम में कमी से भारतीय अर्थव्यवस्था को राहत मिली है। इससे भारत को कच्चे तेल के आयात पर कम डॉलर खर्च करने पड़ रहे हैं। बढ़ते विदेशी मुद्रा भंडार की एक बड़ी वजह ये भी है। तो इस वक्त सुरक्षित जगहों पर लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो इस वक्त भारत सबसे सुरक्षित जगह अगर देखा जाए और चाइना को जिस तरीके से भारत टक्कर दे रहा है और चाइना की जगह ले रहा है, तो ये भी देखने वाली बात होगी। और साथ में जिस तरीके से एक्सपर्ट का कहना है कि रुपए को इससे मजबूती होगी, ये भी देखने वाली बात होगी। और प्रधानमंत्री Narendra Modi जिस तरीके से विदेश नीति पर काम कर रहे हैं और इस वक्त देश एक सुरक्षित हाथों में है और इसी वजह से लगातार देश प्रगति पर पहुंच रहा है। तो भारत और Israel के संबंधों को लेकर लोग अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। जो संबंध हैं भारत और Israel के, कि किस तरीके से घनिष्ठ मित्रता है। लोगों का कहना है कि Israel के पीएम का बेटा आर्मी में है, लेकिन भारत में गांधी खानदान के लोग गर्भ से ही पीएम सीट बुक कराकर पैदा होते हैं। नमो India. एक यूजर ने लिखा है कि बहुत बहुत बधाई भारत के सबसे सघन मित्र और Israel के PM बेंजामिन नेतन्याहू जी ने पांचवी बार पीएम पद पर चुने गए हैं। स्पष्ट बहुमत नहीं होने से ब्लू एंड व्हाइट पार्टी के समर्थन से वे फिर सीएम बने। भारत और Israel के रिश्ते और मजबूत होंगे। प्रधानमंत्री Israel. और एक यूजर ने लिखा है कि भारत के परम मित्र बेंजामिन नेतन्याहू आज पांचवी बार Israel के प्रधानमंत्री बने, उन्हें बहुत बहुत बधाई। भारत Israel का दोस्ताना हमेशा कायम रहे।
एक यूजर ने लिखा है, प्रधानमंत्री Narendra Modi के मित्र बेंजामिन नेतन्याहू के फिर से Israel का पीएम बनने पर Modi जी ने बधाई दी है और विश्वास व्यक्त किया है कि पीएम नेतन्याहू के नेतृत्व और मार्गदर्शन में भारत Israel साझेदारी भी आगे बढ़ेगी। इस दोस्ती में गहरी संभावनाएं हैं। एक छोर पर Israel और दूसरे छोर पर भारत अर्थात India, दोनों के सामने कई संकट एक जैसे हैं। जाहिर है दोनों को संकट के समाधान का रास्ता तो निकालना होगा, समन्वय तो करना ही पड़ेगा, यही है सही समय। तो जिस तरीके से आतंकवाद से दोनों देश लड़ रहे हैं और इस पर टिप्पणी की गई है, इस पर साथ में ही कोविड 19 को लेकर भी एक यूजर ने लिखा, उसने लिखा है कि इस बातचीत में कोविड 19 को लेकर चर्चा की, इसके साथ ही कोविड 19 के बाद भारत और Israel के साझा प्रयासों को लेकर भी बातचीत की गई है। भारत की रक्षा नीति को वैश्विक स्वीकृति मिली है। अमेरिका और Israel के बाद पूरी दुनिया इस बात से सहमत थी कि यदि कोई अन्य देश अपनी सीमाओं की रक्षा करने में सक्षम है तो वो भारत है। ये गृह मंत्री अमित शाह ने भी कहा था और उसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi का और Israel के साथ इस तरीके से बातचीत और जिस तरीके से न्योता देना, इससे ये तय होता है कि किस तरीके से भारत और Israel दोनों इस वक्त साथ में खड़ा हुआ है और जो सीमा विवाद चल रहे हैं इस पर भी दोनों देश डटकर मुकाबला करने के लिए एक दूसरे के साथ खड़े हैं।